Hello everyone, I am jay bhatt and you are watching SG Trader. आज के ये वीडियो का टॉपिक है margin penalty. मुझे कई बार मैसेज आते हैं कि सर मुझे पता नहीं लगा कैसे मेरा margin penalty लग गया, मेरा margin तो था उसमें, फिर भी मैंने देखा पीएनएल तो मुझे वहाँ पे दिखाई दिया कि 4000 मुझे charges लगाया या 5000 पेनल्टी लगी हुई है। तो ये वीडियो में हम समझे कि, कि एक एग्जाम्पल के ज़रिए कि margin penalty कैसे लगता है और आप उसको कैसे अवॉइड कर सकते हो। दोस्तों अगर आप इस चैनल पे नए हो तो subscribe ज़रूर करना और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ like करना। तो margin penalty एक क्या है कि एक peak margin के ऊपर देते हैं। जैसे वो सेबी ने अभी रूल्स जो चेंज किए हैं उसके हिसाब से हमें ज़्यादा margin पे करना पड़ता है। पर अगर हम इंट्राडे में अगर कोई पोजीशन बनाते हैं और अगर हमारी पोजीशन के ऑपोजिट कोई ट्रेड होने लगता है तब हमारा margin उसके हिसाब से वहाँ पे बढ़ता है और हम फिर उसको अगर मॉनिटर नहीं किया जाता तो वहाँ पे एक पेनल्टी लगती है। तो जो अकॉर्डिंग टू द एनएसी है वहाँ पे क्या लिखाई दिया है यहाँ पे कि जो आपका ShortFall होगा, यानी कि short reporting of margin in client margin reporting files. तो जो आपका margin है अगर वो एक लाख से नीचे उसमें ShortFall हुआ तो आपको एक परसेंट में देना पड़ेगा, और एक लाख से ऊपर में है आपका तो वहाँ पे आपको 0.5% margin देना पड़ेगा, margin penalty देनी पड़ेगी। या यानी कि जो अमाउंट आपका ShortFall है, टोटल अमाउंट पे नहीं देना है, ShortFall है उसके ऊपर देना है। पर ज़्यादातर जो लोग रीड नहीं करते वो क्या है, ये ये है यहाँ पे, इफ़ शॉर्ट और non collection of margin for a client continue for more than three days consecutive days, then the penalty of 5% of the shortfall amount shall be levied of each day of continued shortfall. यानी कि हर एक दिन आपको पाँच परसेंट फिर चार्ज लगेगा दोस्तों। ऑन ऑनवर्ड थर्ड डे जो हम एग्जांपल देखेंगे आपको वहाँ पे क्लियरली अंडरस्टैंड हो जाएगा कि वो हम किस हिसाब से वहाँ पे वो लोग चार्ज लगाते। ये पूरा जो बेस है एफ एंड एंड ऑप्शन दोनों में लागू पड़ता है। फिर क्या है कि if short non collection of margin for a client takes place more than five days in a month, then the penalty of five percent of shortfall amount shall be levy for each day. यानी कि अगर आपकी एक बार गलती हुई तो ठीक है, मगर आपने सेम गलती पांच बार किया एक महीने में तो आपको ईच डे फाइव परसेंट फिर वहाँ पे वो लोग चार्ज लगाएंगे, even though you have only one day. तो ये ध्यान में रखना दोस्तों।
फिर क्या है कि if short collection of margin from the client is caused due to a movement of 3% or more in the Nifty 50 on a given day, then the penalty for short collection shall be imposed only if the shortfall continue the next day. ये एक इम्पोर्टेंट क्या है कि आपने कोई अभी पोजीशन बनाई, मार्केट में कुछ क्रैश हुआ और तीन परसेंट वहाँ पे मूव हो गया निफ्टी का, तो आपको उस दिन पेनल्टी नहीं लगेगी। पर अगर नेक्स्ट दिन अगर आपने वो पेमेंट नहीं किया और नेक्स्ट दिन आपका ShortFall है तो नेक्स्ट दिन चार्ज लगेगा, यानी plus two, T plus two यानी ट्रेड प्लस टू डेज। तो आपको एक पहले दिन और दूसरे दिन आपको चांस दिया जाता है, अगर वो फिर नहीं होता है तो आपको वो लोग चार्ज करते हैं। अब हम समझते हैं उसको एग्जाम्पल के थ्रू। तो हम मान लेते हैं कि आपके अकाउंट में one lakh twenty five thousand है और रिलायंस का जो हम अभी के हिसाब से अभी जो margin है उसके रिक्वायरमेंट के हिसाब से one lakh twenty three thousand five hundred को आपको margin रिक्वायर है to carry one lot of Reliance. तो हम एज्यूम करते हैं हमने रिलायंस लिया है टू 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 फाइव पे हमने एक लॉट लिया जिसका साइज़ है टू फिफ्टी। तो फर्स्ट दिन हम जब कैरी किया था तब क्लोज हुआ प्राइस टू टू वन ज़ीरो, यानी हमारा पंद्रह पॉइंट नीचे, जिसमें हमें लॉस आता है थ्री सेवन फाइव ज़ीरो। तो थ्री सेवन फाइव ज़ीरो अगर मैं one lakh twenty five thousand से माइनस करूँगा तो मेरा यहाँ पे ShortFall आएगा टू टू फाइव ज़ीरो। किसमें ये जो हमारा अमाउंट था one lakh twenty three thousand उसमें भी शॉर्ट हुआ, तो उसके ऊपर मुझे लोग ज़ीरो पॉइंट फाइव ज़ीरो यानी कि ग्यारह रुपये मुझे वो लोग चार्ज करेंगे। नेक्स्ट दिन भी मार्केट वहाँ पे डाउनफॉल हुआ, उस दिन हमारा क्लोजिंग हुआ नाइन ज़ीरो, तो ShortFall उसके हिसाब से जो हमारा लॉस हुआ, हमने पेमेंट नहीं किया। कई ब्रोकर होते हैं वो लोग मैसेज कर देते हैं या आपको बोलते हैं कि प्लीज़ पेमेंट कर दो, आपका जो ShortFall हुआ या माइनस हुआ है। कोई जो ब्रोकर होते हैं वो आपका पोजीशन ही काट देते हैं। वो कई ब्रोकर होते हैं जो ट्वेंटी परसेंट तक रहने देते हैं, बाद में आपका पोजीशन विद the charges काट देते हैं, तो वो ध्यान रखना है। तो सेकंड डे हमारा लॉस हुआ minus eight seven five zero. मैं आपको ये एग्जांपल के लिए बताता हूँ, ऐसा नहीं कि मुझे ये स्टॉक पसंद नहीं है या कुछ, मैं एग्जांपल ये ले रहा हूँ तो आपको समझ में आएगी अगर कंटिन्यू हम माइनस जाते हैं तो क्या होता है। तो नेक्स्ट डे भी हमें ज़ीरो पॉइंट फिफ्टी परसेंट चार्ज लगा उस पर thirty six rupees. Third day, third day market में क्रैश आया, क्लोज हुआ वो टू वन टू फाइव यानी हंड्रेड पॉइंट्स माइनस हुआ हमारे प्राइस से, तो हमारा लॉस कितना हो गया ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। जो ये ट्वेंटी फाइव थाउजेंड लॉस हुआ और हमने पेमेंट नहीं किया, तो जो हमारा margin कितना था पहले one lakh twenty five thousand हमारा कैपिटल था, लॉस हो गया ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, तो यानी हमारा जो margin है उसमें भी हमारा ShortFall आ गया ट्वेंटी थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड।
तो <clears throat> थर्ड डे यहाँ पे है तो हमारी जो कैपिटल हो गई अभी क्या हो गई, वन लाख से नीचे आ गई, करेक्ट, क्योंकि एक लाख पच्चीस हज़ार था और हमारा लॉस हो गया ट्वेंटी फाइव थाउजेंड और हमें चाहिए कितना margin, one lakh twenty three thousand five hundred. तो उसके ऊपर वो लोग वन परसेंट चार्ज लगा देंगे हमें। जैसे ही हमारा कैपिटल वन लाख से नीचे जाता है हमें चार्ज लगना चालू होगा वन परसेंट। एक लाख के ऊपर हमारा कोई भी ShortFall है उसमें zero point five zero percent charge लगेगा। नेक्स्ट दिन मार्केट ऊपर आया फिफ्टी पॉइंट, तो वहाँ पे आ गया टू वन सेवन फाइव और हमने अभी भी वो पेमेंट नहीं किया था, अभी भी हम कैरी करके चल रहे हैं और इन द होप दैट ये रिलायंस एक दिन हंड्रेड पॉइंट मूव कर देगा और हम प्रॉफिट में आ जाएंगे। फोर्थ दिन कंसेक्यूटिव हमारा ShortFall, तो उस दिन हमने टोटल लॉस हमारा दिखा रहा है बारह हज़ार पाँच सौ। जो ये ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड है वो अगर हम लोग one lakh twenty five thousand से माइनस करते हैं तो हमारा वहाँ पे जो टोटल लॉस रहेगा वो ShortFall आएगा margin का ग्यारह हज़ार। तो ग्यारह हज़ार पे क्या होगा, क्योंकि थ्री डेज हमने कंटिन्यू पे नहीं किया है, फोर्थ डे हो गया है, तो वो लोग हम पे पाँच परसेंट पेनल्टी लगाएंगे जो है फाइव फिफ्टी। फाइव फिफ्टी हमें चार्ज लगना चालू होगा। इसके बाद में हर एक दिन हमें फाइव फिफ्टी के ऊपर चार्ज लगना चालू होगा दोस्तों। तो इस हिसाब से वो लोग काउंट करते हैं कि जब तक आप फिर पेमेंट नहीं करोगे आप के ऊपर फाइव परसेंट चार्ज लगाएंगे और एक मंथ के अंदर पाँच बार हुआ तो फिर वो चाहे आपका दो दो हज़ार का ही ShortFall क्यों ना हो, वो पाँच परसेंट ही लगेगा दोस्तों। तो ये क्यों, कई बार क्या होता है, कोई बोलता है कि मेरा पहले तो इतना कटता नहीं था, अभी जाके आ रहा है पाँच हज़ार, मेरा डाउन यहाँ पे शॉर्ट आ रहा है, मेरा इस बार charges लगा मुझे आठ हज़ार charges लगा। वो क्यों होता है वो भी मैं आगे बताऊंगा। तो ये था एक फ्यूचर है, फ्यूचर का एग्जाम्पल। जो दूसरा जो हमें पेनल्टी लगता है वो ऑप्शन में लगता है, क्योंकि अभी क्या हो रहा है ज़्यादातर जो लोग होते हैं वो ऑप्शन ट्रेड करते हैं, तो हमें हेज करके ट्रेड करना पड़ता है। तो इसमें भी मैं अज्यूम करता हूँ कि हमारा capital one lakh twenty five thousand है। तो अभी आप कोई भी पोजीशन जहाँ पे टू पोजीशन लेते हो, यानी कि one call buy one put या कॉल एंड पुट हम स्ट्रेडल बना के शेयर कर, सेल करते हैं और उसको हेज करते हैं फाइव स्ट्राइक से। तो <clears throat> इंट्राडे margin हमें लगता है फिफ्टी थाउजेंड कि अब अगर हम एग्जांपल इसमें लेते हैं कि हमने ये जो पोजीशन बनाया था, यानी थर्टी फाइव थाउजेंड का हमने कॉल पुट दोनों बेचा था, उसके सामने थर्टी फाइव थाउजेंड पुट का हेज किया, थर्टी सिक्स कॉल का हेज किया।
कोई बंदा यहाँ पे बन रहा है स्मार्ट कि अगर मेरा पोजीशन तो अभी बन गया, अभी कौन मेरा एग्जीक्यूट करेगा, वो करेगा कॉल एंड पुट जो बाय किया है हेज के लिए margin कम करने के लिए वो हटा देगा। जैसे ही वो हटाएगा उसका margin ShortFall आ जाएगा। एक लॉट सेल करने के लिए अभी हमें चाहिए one lakh twenty seven thousand. अब उसने दो सेल किया, यानी कि उसका कितना आ गया यहाँ पे टू लाख फोर्टी, या करे two lakh around two lakh sixty thousand के आसपास आपका टोटल margin जी आपका है कितना वन लाख ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। तो यहाँ पे वो होल्ड करेगा तो यहाँ पे पहले ही उसका zero point five, zero point five, हाँ उतना आपको चार्ज कि, किसके ऊपर देने पड़ेंगे, one lakh thirty five thousand के ऊपर आपका चार्ज लगेगा। और जैसे ही आपका margin तो यहाँ पे one lakh twenty five thousand है, उसके ऊपर आप one lakh thirty five thousand कर रहे हो ShortFall, तो यानी आपको तो एक परसेंट लगेगा उस पर charge. One lakh thirty five thousand का जो चार्ज आएगा वो करीबन आपको तेरह सौ पचास के आसपास चार्ज लगेगा। अब सोच लो अगर आपने चार पोजीशन बनाया है ऐसा दो लाख के सामने आपका कैपिटल है, चार लोट के सामने आप खेल रहे हो, आपको लगा स्मार्ट है तो आप एग्जिट कर दिया और फिर पता चला कि जो आपका प्रॉफिट होने वाला है उससे ज़्यादा तो आपको पेनल्टी लग गया। तो कभी भी मत ऐसा करना दोस्तों। और इसका दूसरी तरह कैसे होता है, अगर आपने सोचो कि हड़बड़ी में एग्जिट, एग्जिट ऑल कर दिया, यहाँ पे क्या है कि if you exit your buy position first और exit all together you will be charge shortfall. कोई भी आप यहाँ पे करोगे ना, जैसे ही एग्जिट ऑल, अगर सिस्टम ने बाय वाला पहला ले लिया तो आपके सेल पे आपको पेनल्टी लगेगा। तो कभी भी ऐसा मत करना दोस्तों। तो इसका इजी वे क्या है आपको कि अगर आपको अवॉइड करना है penalty, always exit short position first then follow by position, तो ही आपका यहाँ पे पेनल्टी नहीं लगेगा दोस्तों। नहीं तो हर बार आपको आपका लेजर देखना पड़ेगा। Most of the retail trader eighty percent they don't check their profit and loss statement. वो लेजर देखते ही नहीं है, उनको पता ही नहीं है कि पेनल्टी लग रहा है और वो सोच रहे हैं कि मेरा प्रॉफिट कम यहाँ पे क्रेडिट हो रहा है। अभी रिसेंटली मुझे एक मेंबर ने बताया था कि सर पता नहीं मुझे इतना यहाँ पे पेनल्टी क्यों लग रहा है। तो फिर मैंने उनको बताया था कि आप ऐसे देख लो, आपका ShortFall एग्जिट वहाँ पे हो रहा होगा, अगर कोई पोजीशन साथ में एग्जिट होती है तो भी आपको लगेगा। तो अवॉइड करना दोस्तों, अगर आपके पास कम कैपिटल है तो हो सके तो इंट्राडे में ही एग्जिट कर लो and keep monitor your margin. अगर वो जा रहा है कोई रेट यानी कि माइनस में, तुरंत एग्जिट हो जाओ, पेनल्टी का वहाँ पे मौका ही मत दो। ऑप्शन खेल रहे हो, बाय का पोजीशन पहले एग्जिट करो, पेनल्टी से बचो। हम कमाते हैं थोड़ा और गंवाते हैं ज़्यादा, इससे अच्छा है कि हम सेफ प्ले करें, कम कैपिटल है एक लॉट से करो।
राइट। और आपके पैसे बचाओ, थोड़े थोड़े पैसे बचेंगे, फिर ज़्यादा कैपिटल होगा, हम और आगे जाके सेल कर सकते हैं दोस्तों। तो मैं आशा करता हूँ दोस्तों ये कि मेरा एक्सप्लेनेशन आपको पसंद आया होगा। अगर दोस्तों ये मेरा काम पसंद आ रहा है तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you.